Viplav ने अपने हाथ को चोट पहुँचा ली है। अब इनके लिए गुंडों से भिड़ पाना बहुत ही मुश्किल होने वाला है। TV show Ishq Ka Rang Safed में ये क्या हुआ? पहले तो Viplav ने गुंडों को जमकर सुनाया, उसके बाद गुंडे चुप हो गए। खैर, ये देखने लायक है किस तरह से Viplav ने गुंडों को फटकारा, जिससे उनको समझ में आ गया कि उन्होंने Suvarna के साथ कुछ गलत किया है।
बचा है क्या Viplav एक लंबा सा लेक्चर दे देगा ये क्यों वो क्यों और लोग भाग जाएँगे ऑब्वियसली अब वो सच में टूटे हुए हाथ से कहाँ लड़ेगा? तो I am pretty sure कि कुछ बोलेगा और लोग समझदारी से चले जाएँगे लड़ने से अच्छा है कि चले जाएँ।
ये थी एन द्वारा प्रेस रिपोर्ट।